मत्ती रचित सु समचार पंदर्वा अध्याय तब यरुशलेम से कितने फरीसी और शास्त्री इशु के पास आकर कहने लगे तेरे चेले पुर्णियों की रीतों को क्यों टालते हैं कि बिना हाथ धोय रोटी खाते हैं उसने उनको उत्तर दिया कि तुम भी अपनी रीतों के कारण क्यों परमेशुर की आग्या टालते हो क्योंकि परमेशुर ने कहा था कि अपने पिता और अपनी माता का आधर करना और जो कोई पिता या माता को बुरा कहे वह मार डाला जाए पर तुम कहते हो कि यदि कोई अपने पिता या माता से कहे कि जो कुछ तुझे मुझ से लाब पहुच सकता था वे। फरमेश्वर को भेप चड़ाई जा शुकी तो वे अपने पिता का आदर ना करे। सो तुमने अपनी रीतों के कारण फरमेश्वर का वचन टाल दिया। मेरी उपासना करते हैं, क्योंकि मनुश्यों की विधियों को धर्मोपदेश करके सिखाते हैं। और उसने लोगों को अपने पास बुला कर उनसे कहा, सुनो और समझो। जो मुह में जाता है, वह मनुश्य को अशुध नहीं करता, पर जो मुह से निकलता है, वही मनुश्य को अशुध करता है। तब चेलों ने आकर उससे कहा, क्या तू जानता है कि फरीशियों ने यह वचन सुनकर ठोकर खाई? उसने उत्तर दिया, हर पौधा, जो मेरे स्वर्गी पिता ने नहीं लगाया, उखाडा जाएगा। उनको जाने दो, वे अंधे मार्ग दिखाने वाले हैं, और अंधा यदि अंधे को मार्ग दिखाए, तो दोनों गढ़े में गिर पड़ेंगे। जो मन से निकलता है, और वही मनुष को अशुद करता है, क्योंकि कुचिंता, हत्या, परस्त्री गमन, व्यविचार, चोरी, जूटी गवाही और निंदा, मन ही से निकलती हैं, यही हैं जो मनुष को अशुद करती हैं, परन्तु हाथ बिना धोय भोजन करना, मनुष को चुद नहीं करता, यिशु वहां से निकल कर सूर और सैदा के देशों की ओर चला गया, और देखो, उस देश से एक तनानी स्त्री निकली, और चला कर कहने लगी, हे प्रभु दाउत के संतान मुझ पर दयाकर, मेरी बेटी को दुष्टात्मा बहुत सता रहा है, पर उसने उसे कुछ उत्तर ना दिया, और उसके चलो ने आकर उससे बिंती कर कहा, इसे विधा कर, क्योंकि वे हमारे पीचे चिलाती आती है, उसने उत्तर दिया, कि इस्रा प्रभु पर उसने उत्तर दिया, कि लड़कों की रोटी लेकर, कुट्तों के आगे डालना अच्छा नहीं, उसने कहा, सत्य है प्रभु, पर कुट्ते भी वे चूर चार खाते हैं, जो उनके स्वामियों की मेज से गिरते हैं, इस पर इश्व ने उसको उत्तर देकर कहा, क कि इश्व वहां से चलकर गलिल की जील के पास आया, और पहाण पर चड़कर वहां बैठ गया, और भीड पर भीड लंगणों, अंधों, गूंगों, तुंडों, और बहुत औरों को लेकर उसके पास आये, और उनहें उसके पाऊँ पर डाल दिया, और उसने उन्हें चंग किया तो जब लोगों ने देखा कि गुंगे बोलते और टुंडे चंगे होते और लंगडे चलते और अंधे देखते हैं तो अचंभा करके इसराइल के परमेश्वर की बढ़ाई की ईश्यू ने अपने चेलों को बुला कर कहा मुझे इस भीड पर तरस आता है क्योंकि वे त तीन दिन से मेरे साथ हैं और उनके पास कुछ खाने को नहीं और मैं उन्हें भूका विदा करना नहीं चाहता कहीं ऐसा नहों कि मार्ग में ठक कर रह जाएं चेलों ने उससे कहा हमें इस जंगल में कहां से इतनी रोटी मिलेगी कि हम इतनी बड़ी भीड को त्रप्त करें इशु ने उनसे पूछा तुम्हारे पास कितनी रोटिया हैं उन्होंने कहा साथ और थोड़ी सी छोटी मचलियां तब उसने लोगों को भूमी पर बैठने की आग्या दी और उन साथ रोटियों और मचलियों को ले धन्यवाद करके तोड़ा और अपने चेलों को देता ग और बालकों को छोड़ चार हजार पुरिश थे तब भीड को विदा करके नाव पर चड़ गया और मगदन देश के सिवानों में आया